Morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। और चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेंगे, बेल आइकन जरूर दबा लेंगे ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको पहुंचता रहे। आज का जो अपडेट है दोस्तों, ये बिहार की अपकमिंग वैकेंसीज को लेकर है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं BPSC यानी कि बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन को सौंपी गई एक बड़ी वैकेंसी, एक बम्पर वैकेंसी, जहां पर करीब पैंतालीस हज़ार आठ सौ बावन पदों की ये बहाली होनी है। और इस बहाली की प्रक्रिया के बारे में आपको अप टू डेट पंद्रह दिनों के अंदर ही प्रकाशित कर दिया जाएगा। तो ये एक अपडेट है दोस्तों, यहाँ से मैं इसके बारे में सारा डिटेल आपको दूंगा। और इस बहाली की प्रक्रिया को दो हज़ार बाईस तक संपन्न कर लिया जाएगा, ये भी ध्यान रखेंगे। प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया है, इसके बारे में मैंने आपको पिछले वीडियोज़ में भी सारे क्राइटेरियाज बता चुके हैं, कौन-कौन से छात्र छात्राओं के लिए और कौन से शिक्षकों के लिए ये जो है एलिजिबिलिटी यहाँ पे अपडेट है की गई है। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। दोस्तों एक और अपडेट है यहाँ पे आपकी परीक्षा को लेकर, जो कि आज बिहार के करीब एक सौ नब्बे से भी ज़्यादा सेंटर पर पचहत्तर हज़ार करीब अभ्यर्थी जो हैं वो शामिल होने जा रहे हैं नीट दो हज़ार इक्कीस की परीक्षा को लेकर। आज यहाँ पे राजधानी पटना में एक सौ इक्कीस केंद्रों पर यह बहाली की प्रक्रिया ली जाएंगी दोस्तों। तो सबसे पहले तो ये अपडेट अच्छी है और उन सभी अभ्यर्थियों के लिए जो कि इस एग्ज़ाम को दे रहे हैं उनको ऑल the best है। दोस्तों सबसे पहले खबरों पे चलते हैं और खबरों की माने तो पैंतालीस हज़ार आठ सौ बावन पदों की जो बहाली की प्रक्रिया है उसमें एक अच्छी खबर ये आ रही है कि बिहार में महिलाओं को, महिला शिक्षकों को भी यहाँ पर करीब सोलह हज़ार प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षकों पर यहाँ पदों पर बहाली की प्रक्रिया का मौका मिलने जा रहा है। यानी कि एक बम्पर बहाली है महिलाओं के लिए भी। जी हाँ, बावन हज़ार आठ सौ बावन प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया में अगर देखा जाए तो आवेदन लेने की जो प्रक्रिया है दोस्तों आपको दिसंबर से शुरू हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, शिक्षा विभाग ने यहाँ पे BPSC को प्राथमिकता, प्राथमिक विद्यालय में चालीस हज़ार पाँच सौ अठारह प्रधान शिक्षक और उच्च माध्यमिक विद्यालय में पाँच हज़ार तीन सौ चौंतीस प्रधानाध्यापक की रिक्तियों भेजी भी है। शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी जो है तेज कर दी है। दोनों पद जो हैं नए संवर्ग में हैं और इसलिए रोस्टर क्लियरेंस भी है यहाँ पर और कोई परेशानी नहीं होने जा रही है। सामान्य प्रशासन विभाग की बात करें तो विभाग के आरक्षण प्रावधान के अनुसार यहाँ पर पैंतीस प्रतिशत आरक्षण जो है महिलाओं को प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षक में बहाली की प्रक्रिया में मिलेगी। तो सोलह हज़ार जो है महिला अभ्यर्थी होंगी जिनको कि पैंतीस परसेंट आरक्षण जो कि बिहार सरकार दे रही है यहाँ पे, वो भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया है आरक्षण के प्रावधान को लेकर देखा गया। तो अन्य वर्गों के लिए भी आरक्षण का प्रावधान यहाँ पे होगा और प्रधान शिक्षक का मूल वेतन लगभग तीस हज़ार पाँच सौ रुपये निर्धारित किए गए हैं। यानी कि प्रधान शिक्षक का ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट अपडेट है यहाँ से। सैलरी आपको है मूल वेतन जो है आपका तीस हज़ार पाँच सौ, तो मूल वेतन है। यानी कि अगर आपको सैलरी वगैरह सब H R A D A D A मिलकर अगर देखा जाए तो आपकी सैलरी कम से कम पैंतालीस से पचास हज़ार तक ऊपर होने की संभावनाएं भी हैं। उससे ऊपर ही हो सकता है, नीचे तो होगा ही नहीं।
देखिए यहाँ पे भत्ता जोड़कर अगर प्रति माह देखें तो पैंतालीस से सैंतालीस हज़ार रुपये तक की सैलरी आपको अपडेट की जाएगी। तो प्रधानाध्यापक का मूल वेतन जो है पैंतीस हज़ार निर्धारित किया गया है। अच्छा, इनमें जो डी ए एच आर ए के अन्य तथा भत्ता को जोड़ने के बाद यहाँ पे पचास बावन हज़ार रुपये की सैलरी आपकी हो जाएगी। ये प्रधानाध्यापकों की सैलरी हो जाएगी पचास से बावन, यानी कि उससे ऊपर ही होगा, नीचे तो नहीं होगा, ये भी ध्यान में रखिएगा इस बात को। BPSC की परीक्षा नियंत्रक जो है अमरिंदर कुमार के अनुसार यहाँ पे शिक्षा विभाग की रिक्तियों मिलने के अनुसार पंद्रह से बीस दिनों के अंदर ही विज्ञापन प्रकाशित कर दी जाएगी। तो दिसंबर महीने में इसकी प्रक्रिया शुरू होगी। इसका सब कुछ डिटेल जा चुका है BPSC को। अब फिर भी यहाँ पे अमरेंद्र कुमार के अनुसार बोला गया है कि शिक्षा विभाग से रिक्ति मिलने पर, संपूर्ण रिक्ति मिलने पर यहाँ पे विज्ञापन का है जो दोस्तों प्रकाशन कर दिया जाएगा। दूसरी अपडेट है कि एक माह तक इसका आवेदन का मौका आपको दिया जाएगा। आवेदन के बाद स्क्रूटनी पर बल दिया जाएगा, यानी कि परीक्षा आयोजन करने के लगभग तीन माह लग जाएंगे इस प्रक्रिया में। तो आप मान के चलिए कि दो हज़ार बाईस तक आपका स्कूलों में इन शिक्षकों की नियुक्ति हो पाएगी। दोस्तों माना जा रहा है कि जो नया सत्र होगा प्राथमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक का नियुक्ति को लेकर वो दो हज़ार बाईस तक संपन्न हो पाएगी। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे जो परीक्षा होगा इसका एग्ज़ाम पैटर्न भी है आपका। यहाँ पे मैंने बोला था पहले भी कि आपका जो है इसका एग्ज़ाम लिया जाएगा, है ना। तो इसमें ना आपका पीटी एग्ज़ाम होगा जिसमें कि डेढ़ सौ क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न का एक अंक होगा और गलत पे पॉइंट टू फाइव प्रतिशत जो है यहाँ पे नंबर काटे जाएंगे, यानी कि वन फोर्थ। हम्म, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, यहाँ पे आपको बता दें कि दो घंटे की परीक्षा होने वाली है और परीक्षा के संबंधित जो है हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामान्य अध्ययन, शिक्षक एप्टीट्यूड से जुड़े हुए प्रश्न भी आपसे पूछे जाएंगे। तो ये बड़ी बहाली है, बम्पर वैकेंसी कह सकते हैं, पैंतालीस हज़ार कम नहीं वैकेंसी होती है, है ना। तो इस प्रक्रिया में आपका जो है ये एग्ज़ाम होने के बाद, आपका स्क्रूटनी होने के बाद, एग्ज़ाम होने के बाद ही आपका यहाँ पे चयन प्रक्रिया में ये लिया जाएगा। अब यहाँ पे एक अपडेट दिया गया है कि बहाली के लिए अनुभव होगा मान्य। मैंने आपको पहले ही बोला है इसके बारे में, experience के बारे में सारा डिटेल आपको दिया हुआ है कि राज्य सरकार के स्कूल, पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था के तहत उच्च माध्यमिक विद्यालय में न्यूनतम आठ वर्ष और माध्यमिक शिक्षक स्कूल में शिक्षक पद पर न्यूनतम दस वर्ष लगातार सेवा होना जरूरी है। जो भी लोगों के पास ये experience है भाई, वही आवेदन करेंगे, यहाँ पे ध्यान रखेंगे। C B S E, I C S E I, B S E B, अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे कि स्थायी संबद्धता प्राप्त स्कूल में उच्च माध्यमिक विद्यालय में शिक्षक के पद हेतु दस और माध्यमिक विद्यालय में बारह वर्ष लगातार योगदान की तिथि या फिर प्रशिक्षण अर्हता प्राप्त करने की तिथि के बाद ही आप इसके लिए आधार पे आपकी गणना होगी।
यहाँ पे आपका qualification और experience qualification का, ठीक है, दो चीज़ ध्यान रखिएगा। ये तो आपसे लिया ही जाएगा साथ में, क्योंकि ये प्रधानाध्यापक की वैकेंसी है, ये फ्रेशर्स यहाँ पे ले नहीं सकते हैं यहाँ पे Recruitment. प्रधाना शिक्षक के पद की योग्यता जो होगी दोस्तों, आपको ध्यान रखना होगा कि चालीस हज़ार पाँच सौ अठारह प्राथमिक स्कूलों में प्रधान शिक्षक की नियुक्ति के लिए निजी स्कूल निजी स्कूल यानी कि प्राइवेट स्कूल के शिक्षकों को मौका नहीं मिलने जा रहा है। पंचायत या नगर प्रारंभिक शिक्षक के पद पर आठ साल तक लगातार सेवा कर चुके शिक्षक आवेदन ही कर सकेंगे। पहली चीज़ जो कि यहाँ पे पंचायत या नगर प्रारंभिक शिक्षक के पद पर आप लोगों के पास आठ साल तक का experience है, वही यहाँ पे आवेदन करेंगे। पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था के तहत यहाँ पर जिनकी सेवा संपुष्ट यानी कि जो दो साल से अधिक कार्य कर चुके हैं वे आवेदन कर सकेंगे। यहाँ पे देखिएगा, पंचायती संस्था और नगर निकाय संस्था के तहत जो स्नातक शिक्षक हैं जिनकी की सेवा संपुष्ट है, यानी कि जिनकी सेवा जो है ये यहाँ पे बताई गई कि हम दो साल से आपका experience हो गया है, तो यानी कि दो साल से अधिक कार्य कर चुके हैं, तो वो भी आवेदन यहाँ पे करेंगे। वर्ष 2012 या फिर उसके बाद नियुक्त जो भी शिक्षक हैं के लिए शिक्षक पात्रता उत्तीर्णता यहाँ पे आवश्यक होगी। यानी कि आपके पास 2012 से अगर बात किए हैं आप शिक्षक, तो आपके पास एस टी टी वगैरह या टीट वगैरह का यहाँ पे आपका सर्टिफिकेशन होना चाहिए, पचास परसेंट अंक के साथ स्नातक भी आपका होना चाहिए। ये हो गया प्रधान शिक्षकों के लिए, ठीक। अब प्रधानाध्यापक की योग्यता कम से कम इकतीस से लेकर सैंतालीस साल तक का एज क्राइटेरिया होना चाहिए। शिक्षक प्रधानाध्यापक के लिए आवेदन के पात्र होंगे। 2012 के बाद अगर नियुक्त किए हैं शिक्षक में आप, तो शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण आपका होना जरूरी है। आवश्यकता है दोस्तों यहाँ पे मान्यता विश्वविद्यालय से कम से कम 50 परसेंट अंक स्नातकोत्तर होने का, यानी कि मास्टर भी आपका होना चाहिए 50 परसेंट के साथ। यानी कि आपके पास एस टी टी या बी टेट या फिर टेट का qualification तो होना ही चाहिए 2012 के बाद, 50 परसेंट के साथ आपका मास्टर डिग्री भी कंप्लीट होना चाहिए। अगर आप आवेदन करते हैं मौलाना मजहरुल हक अरबी फारसी फारसी विश्वविद्यालय के लिए, तो राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड द्वारा जारी आलिम की डिग्री भी आपके पास होनी चाहिए। अगर आप यहाँ पे संस्कृत के लिए यानी कि शास्त्री के लिए आवेदन करते हैं तो शास्त्री की डिग्री भी स्नातक में आपके पास होना चाहिए। अभ्यर्थी को बीएड या फिर बीएड में उत्तीर्ण भी होना चाहिए। ये प्रधानाध्यापक की Recruitment का यहाँ पे क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अब ये सारा डिटेल जो है मैंने आपको अप टू डेट कर दिया है दोस्तों। ये अगले महीने से इसकी रिक्ति भेजी जाएगी BPSC को, और यहाँ पे उसमें सोलह हज़ार प्रधानाध्यापक जो है महिला शिक्षक होंगी। और दोस्तों ध्यान रखिएगा, प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक के पदों की वैकेंसी में सोलह हज़ार महिलाओं को यहाँ पे अपडेट करिएगा। पंद्रह दिनों के बाद ये प्रकाशित होगा।
जैसे ही यहाँ पे सारी रिक्तियाँ BPSC को भेज दी जाएंगी। तो तो ये एक बड़ा अपडेट था दोस्तों आज के खबर दैनिक भास्कर से इसको अपडेट किया गया है और आप अदर अदर न्यूज़पेपर में भी इसका न्यूज़ देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक अपडेट और आ रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे vacancy है जो, सॉरी माफ़ करेंगे, इसको एग्ज़ाम है नीट 2021 वाला, जहाँ की आज के एग्ज़ाम होने वाला है। 121 केंद्रों पर इसका परीक्षा होने वाला है और आपको बता दें कि दोपहर दो बजे से परीक्षा शाम के पाँच बजे तक होगी और इसमें करीब करीब कितने तो तीन हज़ार आठ सौ बासठ सेंटर बनाए गए हैं और साढ़े सोलह लाख अभ्यर्थी जो हैं इस नीट की परीक्षा में रजिस्ट्रेशन किए थे। अब देखते हैं यहाँ पे कि जो छात्र कोरोना संक्रमण के होने के चलते यहाँ पे जो भी सेल्फ डिक्लेरेशन नहीं दिए हैं उनको यहाँ से बाहर भी किया जाएगा, परीक्षा देने का मौका नहीं भी मिल सकता है। तो पाँच बजे तक आपकी परीक्षा होगी और बारह जो है परीक्षार्थी टेस्ट देंगे हर एक क्लासरूम में। कुल अड़तीस सौ बासठ सेंटर बनाए गए हैं। साढ़े सोलह लाख अभ्यर्थियों के लिए आज पटना पूरा का पूरा भरा पड़ा हुआ है और मास्क सैनिटाइजर जो लोग लेकर नहीं जा रहे सेंटर पे उनको बाहर भी किया जाएगा। इसलिए अभी मैं आपको बता दूं कि जितने भी लोग हैं नीट की परीक्षा देने वाले, वो अपना कोविड नाइन्टीन को गाइडलाइन को फॉलो करते हुए ही एग्ज़ाम देने जाइएगा। और नीट परीक्षा की जो परीक्षा की जो प्रश्न पत्र होंगे वो बिल्कुल आसान होंगे, ये आशा करते हैं और आप लोगों की ये परीक्षा भी अच्छी जाएगी ऐसा कामना करते हैं। ये दोस्तों आप लोगों के लिए खबर थी जो कि मैंने आपको बता दी कि आप लोग थोड़ा गाइडलाइन को फॉलो ज़रूर कीजिएगा, है ना, जितने भी केंद्र पे आप जहाँ जहाँ आपका परीक्षा है जो भी छात्रों का। ऑल the best है आप सभी को, उन छात्रों को जिसकी परीक्षा नीट की आज है यहाँ पे। दोस्तों असम राइफल में vacancy आई है, इसके बारे में मैंने आपको पहले भी अपडेट किया था, लेकिन एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए जो कि संपूर्ण विश्लेषण होगा। बारह सौ तीस पदों की vacancy है टोटल, है ना। ये असम राइफल की रैली होने वाली है जिसमें ग्रुप बी और ग्रुप सी की वेरियस पोस्ट हैं, करीब बारह सौ तीस पदों की vacancy है। इसके बारे में आपकी जानकारी मैं आपको संपूर्ण वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ, जो कि आज शाम तक आपको अपडेट कर दिया जाएगा। ऑल the best दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हमने बताया आपको जो भी डिटेल न्यूज़ अपडेट ये आप लोग की आने वाली परीक्षा को लेकर है। धन्यवाद, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।